Hello friends, welcome to tiny garden. तो दोस्तों, वैसे तो aglonema एक हार्डी प्लांट है और हमारे नॉर्थ इंडिया की गर्मी को बर्दाश्त करने वाला बेहद ही खूबसूरत एक पौधा है। आजकल कैलेथियास काफ़ी ट्रेंड में है और सब लोग इसे लेना चाहते हैं, वो खूबसूरत ही इतना है, लेकिन थोड़ा सा फसी प्लांट है और हर मौसम में बिगनर्स के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता ही करता है। तो दूसरी तरफ aglonema का पौधा एक ऐसा पौधा है जो कैलेथिया को टक्कर दे सकता है। कहने का मतलब है कि aglonema में भी इतने खूबसूरत डिज़ाइन और कलर्स आते हैं कि कैलेथिया सर्वाइव करे या ना करे, हम अपना शौक डिफरेंट टाइप्स ऑफ aglonema की वैरायटीज़ लगाकर पूरा कर सकते हैं। लेकिन फिर भी काफ़ी लोगों की शिकायत रहती है कि हमारे एग्लोनिमास गल जाते हैं, सूख जाते हैं या मर जाते हैं। तो दोस्तों, एग्लोनिमास की अच्छी सेहत का राज छिपा है इसकी मिट्टी में जिसमें आप इसे लगाएंगे और वाटरिंग देने के तरीके और लोकेशन में। फर्टिलाइज़र की इसे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस आप इन तीन चार चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपके एग्लोनिमास हर साल पब्स भी निकालेंगे, बुशी भी होंगे और एवरग्रीन भी रहेंगे। तो ये बातें मैं केवल किताबी बातें नहीं कह रही हूँ, तीन चार साल का एक्सपीरियंस के आधार पर ही कह रही हूँ। मेरे पास कई वैरायटीज़ हैं, कुछ मैंने अभी ली हैं, कुछ तीन चार साल पुरानी हैं और उन्हीं प्लांट से मैंने बहुत सारे प्लांट्स भी बनाए हैं और अब वो इतने भारी, डेंस और क्लम्पी हो गए हैं कि लुढ़क लुढ़क कर गिर रहे हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताऊंगी। तो चलिए देखते हैं पहले कि जब हम नर्सरी से aglonema लाएं तो सबसे पहले क्या करना है। तो सबसे पहले तो आपने एक बहुत ही हेल्दी प्लांट चुनना है और लाने के बाद उसे अगर ज़्यादा गर्मी या ज़्यादा सर्दी है तो कुछ समय उसी पॉट में रहने दें, सभी प्लांट्स के बीच में उसे रखें और शावरिंग करते रहें, क्योंकि ये प्लांट्स भी ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट होते हैं। लेकिन पानी डेली ना देकर चेक करके दें और मिट्टी को पूरी तरह सूखने भी ना दें, वरना प्लांट को मरते देर भी नहीं लगेगी। तो आज मैं दो aglonema के प्लांट रिपोर्ट करूंगी, उसकी मिट्टी के बारे में बताऊंगी। एक तो ये पिंक वाला जो मैं सर्दियों में लाई थी तो मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा दिया था, और एक ये वाला, इसे लिए मैंने एक महीना हो चुका है, लेकिन ये सब प्लांट्स के बीच में रखा है, अभी तक मैंने इसको रिपोर्ट नहीं किया है। तो अब हम इसको रिपोर्ट करेंगे। कुछ लोग सोचते हैं कि ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने से प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो देखिए, एक बार में अच्छी मिट्टी तैयार कर लेंगे तो ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये मैंने एक कटोरी का हिसाब ले लिया है, तो ये मेरे गार्डन की सॉइल है। चार कटोरी मैंने ये लिया है, यानी कि चालीस परसेंट। तो इस मिट्टी में सभी कुछ है पहले से थोड़ा-थोड़ा, लेकिन मैं इसको गार्डन सॉइल ही मान रही हूँ। फिर मैंने एक कटोरी कोकोपीट लिया है और ये जो आप देख रहे हैं ये है जो मॉस पोल में लगी होती है ना, पीट मॉस वगैरह, वो ली है। और अब मैं ले रही हूँ ये पत्तियों वाली खाद, आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं। तो अभी ये थोड़ी है, मैं बाद में और मिलाऊंगी। दो कटोरी हमें ये अपनी वर्मी कंपोस्ट या पत्तियों की खाद लेनी है। एक मुट्ठी मैंने इसमें नीम खली डाल दी है और फिर एक ही कटोरी जो है इसमें सैंड मिलाएंगे। ये आप सिल्वर वाली भी ले सकते हैं और जो रेड कलर वाली होती है ना बजरी, वो भी ले सकते हैं। ये है लकड़ी का कोयला, तो ये बहुत मोटा मोटा है तो इसको मैं थोड़ा सा क्रश कर लूँगी, थोड़ा सा कूट के इसको डालूँगी, बारीक कर लूँगी।
ये मुझे वैसे ही मिल जाता है जो मेरे घर के नीचे जो है ना एक भैया प्रेस करते हैं, तो जो भी एक्स्ट्रा उनके पास होता है वो मुझे दे देते हैं। ये मैं डाल रही हूँ, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये मैंने डाला था माइक्रो न्यूट्रिएंट ग्रैन्यूल्स। और देखिए ये जो मेरा बच गया था, यानी एक कटोरी और मैंने डाल दिया वर्मी कंपोस्ट या फिर पत्तियों की खाद। तो ये पूरा हो गया। और हाँ, पर्लाइट भी आप मिला सकते हैं। जो मैंने पहले aglonema लगाए थे ना, उनमें पर्लाइट मैंने नहीं मिलाया था, तब मेरे पास नहीं था। लेकिन ये जो है पानी को होल्ड करके रखता है, तो नमी बनाए रखता है, तो ये भी आप डाल सकते हैं। तो देखिए ये बन गई है बहुत ही बढ़िया इसकी मिट्टी। अब हम एक मिट्टी का पॉट लेंगे, आठ इंच का ये पॉट है, ज़्यादा बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं है। तो मिट्टी का इसलिए लिया है क्योंकि इसमें ओवर वाटरिंग की समस्या नहीं रहती है। तो देखिए ये वाला प्लांट मैं लगा रही हूँ और ये लगा हुआ है बहुत ही ज़्यादा चिकनी मिट्टी में। देखिए पूरा लड्डू जैसा बन रहा है इसका। तो ये नर्सरी पॉट में ही लगा हुआ था और आज मैं इसको रिपोर्ट कर रही हूँ, एक महीना इसे हो गया है। तो देखिए मैंने पूरी मिट्टी निकाल ली है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है और बहुत ज़्यादा सर्दी है तो आप इसकी पूरी मिट्टी ना निकालें, और आप बिगनर हैं तो भी ना निकालें। लेकिन अभी बरसात का मौसम है तो ये रिस्क मैं ले सकती हूँ। तो उसको मैंने रिपोर्ट कर दिया है। और देखिए ये जो है मेरे हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ था, तो इसको मैं पहले क्या करूँगी, थोड़ा सा फंजिसाइड पानी में डाल के इसको पाँच मिनट के लिए मैं डिप कर दूँगी, क्योंकि ये किसी और प्लांट के साथ लगा हुआ था तो कोई फंगस वगैरह की आशंका ना रहे। तो इसको भी मैं आठ इंच के पॉट में ही लगा रही हूँ। तो इसको भी मैंने रिपोर्ट कर दिया है। तो देखिए इस तरह से अब ये लग रहा है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। अब इसे एक नया पॉट मिल गया है, खुद का पॉट। तो ये पॉट इसलिए थोड़ा बड़ा लिया है कि जब ये बेबीज़ निकालेगा यानी पप्स निकालेगा तो इसके लिए इसको स्पेस मिले। बस अब हम इसमें वाटरिंग कर देंगे, एक बार बहुत अच्छे से कर देंगे और दूसरी वाटरिंग तभी करेंगे जब आपको थोड़ी सूखी मिट्टी दिखाई दे। कुछ वैरायटीज़ मैंने और भी मंगाई हैं aglonema की, तो बहुत ही खूबसूरत ये पौधा है। जब बहुत सारे एग्लोनिमास एक साथ रखे होंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती आपके गार्डन में ऐड करेंगे। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं फर्टिलाइज़र की। तो मैं इसमें ऐसे कुछ भी नहीं डालती हूँ, प्याज का पानी और ये सब। मैं इसमें सिर्फ सीवीड लिक्विड डालती हूँ या फिर सीवीड ग्रेन्यूल्स और या फिर वर्मी कंपोस्ट। तो साल में दो बार वर्मी कंपोस्ट डालती हूँ, जैसे कि सब प्लांट्स में डालती हूँ, और दो बार या फिर एक बार ही सिर्फ मैं ये सीवीड डालती हूँ। तो इसको मैंने एक चम्मच एक लीटर पानी में ले लिया है और इसको जो है मैं आधा आधा ही डालूँगी, थोड़ा ज़्यादा डल गया है तो आधा आधा ही डालूँगी इसमें। तो बस मैं यही यूज़ करती हूँ, बाकी मैं कोई ज़्यादा एक्सपेरिमेंट इसमें नहीं करके देखना चाहती क्योंकि ये इतने कॉस्टली प्लांट्स आते हैं और इसमें इस तरह के हम कुछ भी डालेंगे तो फंगस की प्रॉब्लम भी हो सकती है।
तो सीवीड ही बेटर है, ऑर्गेनिक भी है, और या फिर वर्मी कंपोस्ट में डालती हूँ या पत्तियों की खाद भी डाल सकते हैं। कई वैरायटीज़ तो aglonema की कैलेथिया वगैरह से भी काफ़ी महंगी आती हैं, तो इनको जो है इस तरह से रिस्क लेना ज़्यादा ठीक नहीं है कि प्याज का पानी डाल दिया, चावल का पानी डाल दिया, ये सब नहीं करती हूँ। और इन पे हम स्प्रे भी कर सकते हैं सीवीड लिक्विड का, तो उसको जो है आधा चम्मच एक लीटर पानी में डाल के आप स्प्रे कर सकते हैं। इससे इनके पत्तों की शाइनिंग काफ़ी अच्छी रहेगी। और हाँ, एक बात और ज़रूरी है कि ये इस तरह से इन पे फ्लावर आ जाते हैं, जो फ्लावर सिर्फ इतने खूबसूरत नहीं लगते, सिर्फ दिखने के हैं। देखिए इस तरह से, तो इनके तो पत्तों की ब्यूटी है, तो आप इस तरह से हटा दें। चलो इस बहाने से मैंने देखा कि इसमें बहुत सारे फ्लावर्स निकल रहे थे और ये जो है प्लांट का पूरा जो है पोषण ले लेते हैं, क्योंकि फिर इनके नए पत्ते नहीं आ पाते हैं। तो देखिए मैं बात कर रही थी ना, ऐसे इतना भारी हो गया, डेंस हो गया कि लुढ़क कर जा रहा है, तो इस तरह से ये लुढ़क रहा है। तो इसको मैं किसी स्टिक के सहारे जो है ठीक से कर दूंगी। और देखिए एक बेबी भी निकल रहा है। तो अभी मैं आपको ना सारे प्लांट से मिलवाती हूँ। तो देखिए पहले भी एक बेबी इसने निकाला था जो मैंने इस छोटे पॉट में लगा दिया था, जो अब मैच्योर हो गया है और उसमें फ्लावर भी आ गए हैं। फ्लावर आते हैं तो मतलब वो मैच्योर हो गया है। तो इसके अलावा जो है ये वाले मैंने अभी दोनों रिपोर्ट किए हैं आपके सामने। तो इसमें तो अभी जो है कोई बेबी नहीं है, तो ये अभी आ, कुछ महीनों के बाद देंगे। और ये लिपस्टिक aglonema है, तो ये भी मेरा काफ़ी पुराना है। तो ये भी इस देखिए इसके जो है बेबी, ये मैंने सर्दियों में सेपरेट कर लिया था और ये जो है यानी फेबररी में किया था। और ये मैंने पानी में लगा रखा है, तो पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया है, बारिश हुई थी ना तो पूरा भर गया है। वैसे इसको आधा ही फिल करना होता है। तो आपने रूट्स देखी कितने अच्छे से इसमें बढ़ रही हैं और पत्ते भी कितने शाइनी इसके निकल रहे हैं। तो आप इसे लीका बॉल में भी लगा सकते हैं। तो देखिए और जो जहाँ से मैंने कट किया था ना, देखिए दो मैंने बेबी प्लांट कट किए थे, वो यहाँ से कट किए थे और जिनको लगा दिया था। और अब इसमें से और भी बेबी प्लांट आने लग गए हैं। ये है aglonema स्नो वाइट, तो ये मुझे मिला था, किसी ने मुझे ये दिया था। तो देखिए इसका भी अब एक बेबी निकल गया है। वैसे इसका एक और मैंने सेपरेट किया था, ये भी इस छोटे आ, आ, ये उसमें लगा दिया था पॉट में। तो ये जो है मैंने फेबररी में सेपरेट किया था इनको, तो फेबररी का मौसम भी अच्छा होता है। और ये है aglonema ग्रे हाउंड, तो ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था। तो ये बहुत ही स्लो ग्रोइंग प्लांट है। ये भी देखिए यहाँ से टूट गया था जब आया था, मैंने पैकेट खोला था, तो ये जो टूट गया था ना वो मैंने यहाँ पे लगा दिया। तो ये भी अब अच्छे से ग्रो कर रहा है और ये यहाँ से भी नया एक जो है इसकी ब्रांच निकली है। तो मेरे पास दो प्लांट ऑलरेडी बन गए हैं। तो ये अभी छोटे छोटे पॉट में ही मैंने लगा रखे हैं। इन प्लांट्स को भी ह्यूमिडिटी काफ़ी चाहिए, तो इनको सब प्लांट्स के बीच में रखें, या तो ऊपर ग्रीन नेट लगा लें या फिर आपके पास बड़े प्लांट हैं उनकी छाया में रखें और सबको इकट्ठा रखें, तो आपस में जो है ह्यूमिडिटी इनकी मेंटेन रहेगी। तो सबसे पहला प्लांट मेरा ये सिल्वर बे लीफ था, ये भी बहुत खूबसूरत पौधा है। उसके बाद मैंने सारी वैरायटी ऐड की हैं और कुछ वैरायटी मैं और मंगाने जा रही हूँ। तो बहुत ही खूबसूरत ये पौधा है तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और इस तरह से केयर करेंगे तो आपका प्लांट ख़राब नहीं होगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी इसे प्लीज़ ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening. देखिए ये सब सब्जी वाले और ये नारियल पानी वाले सब ना तभी आते हैं जब मुझे अपनी वीडियो बनानी होती है।